और एक तो नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं हम लोग। ये क्वेश्चन का नाम है मैक्सिमम वाटर container, यानी कि आ, आपको क्या करना है, इसमें आपको एक एरे दे रखा है क्वेश्चन में, ये रहा एरे, एरे। आपको ये करना है कि ये ना एरे की हाइट दे रखी है, एरे में पिलर्स की हाइट है, ये एक हाइट का पिलर है, ये आठ हाइट का पिलर है, छः दो पाँच चार। अब इनमें से ना हम container बना सकते हैं, जैसे कि मैं बोलूँ कि एक छः हाइट का है और ये container में पानी भर सकते हैं हम यहाँ से लेकर यहाँ तक, यहाँ से लेकर यहाँ तक पानी भरा जा सकता है ना, यहाँ से लेकर यहाँ तक, इसके बीच में पूरा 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 पानी भर दो, ऐसे कैसे। तो आपको बताना कि भाई मैक्सिमम आप कितना पानी भर सकते हो इसके अंदर, ठीक है। अब आपको क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा था, मैं बता दूं, जैसे आपने इसको पकड़ा, ये पिलर है ऐसा, ठीक है, ये एक पिलर डंडा खड़ा हो गया यहाँ पे, और दूसरा पिलर मान लो ये खड़ा हो गया, इन दोनों के बीच में कितना पानी आ सकता है भाई, इस इतना आ सकता है ना, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक इतना पानी भर सकते हैं हम, इतना पानी भर सकते हैं। ये कितना पानी हुआ, कितना पानी हुआ, उसका एरिया कैसे निकालेंगे हम। ये हाइट कितनी है इसकी, वन है, ये देखो यहाँ से वन है, और इसकी लेंथ कितनी है, यहाँ से लेकर यहाँ तक, यहाँ से लेकर यहाँ तक उसकी लेंथ होगी, ठीक है। तो इसकी लेंथ कितनी है अगर आप देखें तो ये एक लेंथ हुई है ना, ये एक लेंथ हुई, ये दो लेंथ हुई, ये तीन लेंथ हुई, ये चार लेंथ हुई, ये पाँच हुई, ये छः हुई, ये सात हुई, ये आठ हुई, आठ इसकी लेंथ है, ठीक है, और हाइट इसकी एक है, तो इस केस में आठ यूनिट का पानी हम भर सकते हैं ये इस वाले container में, ठीक है। एक और कौन सा container बना सकते हैं हम, सोचो, और container हम ये भी बना सकते हैं, जैसे मैंने आपको पहले बताया था ये वाला एक container ये बना दो, ये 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 एक पिलर इसको चूज़ करो, एक पिलर बड़े वाले को चूज़ कर लो जिसकी हाइट आठ है, ठीक है। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक आप इसको फिल कर लो, है ना, इसको फिल कर लो, इसकी हाइट कितनी है, छः, और इसकी हाइट है आठ, तो पानी यहाँ से यहाँ तक थोड़ी भर जाएगा ना, गिर जाएगा पानी। तो मिनिमम हाइट जो होती है उसी को हम कंसिडर करते हैं। तो ये मिनिमम हाइट मेरी छः है, ठीक है, तो इसके अंदर पानी भरेंगे तो हाइट कितनी है इसकी, छः, और इसकी ये, ये तो इसकी हाइट होगी, और इसकी विड्थ कितनी है, तो एक लेंथ, ये दो लेंथ, ये तीन लेंथ, ये चार लेंथ, चार लेंथ, तो एक चौबीस आंसर हो गया, है ना। तो चौबीस तो बड़ा है आठ से, तो एक हम इसको कंसिडर कर सकते हैं कि चौबीस को हम ले लें, ठीक है। तो कैसे करना है इस क्वेश्चन को, वो मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। तो पहली बात यह है कि ये हाइट एरे है, ठीक है, इसमें हाइट दे रखी है पिलर्स की, ये पिलर है, ये पिलर है, ये पिलर है। हम ऐसे कौन से दो पिलर चूज़ करें, ये चूज़ करें या ये या ये या ये या ये या ये या ये, मतलब कौन से चूज़ करें कि मैक्सिमम हमको क्या मिले, पानी मिले, ठीक है, उसके बारे में हमको बात करनी है। तो अब इस क्वेश्चन को कैसे डिस्कस करेंगे, आइए चलिए थोड़ी सी बात करते हैं। अब उसके लिए हमको बेसिकली करना क्या है, हमको आ, हम ये कर सकते हैं इस केस में, ये सबसे बढ़िया तो ये कर सकते हैं कि भाई हम यहाँ से लें और ब्रूट फोर्स तरीका अपनाते चलें कि इसको इससे पेयर करें, इसको इससे पेयर करें, इसको इससे, इसको इससे, इसको इसके, इससे इससे इससे, ठीक है। फिर इसको पकड़ के चलें, फिर इसको इससे इससे इससे, है ना, फिर इसको पकड़ के चलें, सबसे पेयर करें, पेयर करते चलें। इससे क्या है, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी बहुत हो जाएगी, ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर आ जाएगा, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी बहुत हो जाएगी, बहुत ही बेकार सॉल्यूशन होगा वो, ठीक है। इसकी मैं इंडेक्सिंग भी कर देता हूँ, थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन और एट, ठीक है। तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ज़्यादा हो जाएगी उस केस में, जो कि एक ख़राब चीज़ है, है ना। तो अब ये तो हम कर नहीं सकते। उसके अलावा दूसरा अप्रोच ये होगा कि यहाँ पे भी, जैसे मैंने पिछली क्वेश्चन में आपको बताया था, यहाँ पे हम इस्तेमाल करेंगे टू पॉइंटर मेथड, ठीक है, टू पॉइंटर मेथड। अब आपको बताता हूँ कैसे टू पॉइंटर मेथड। देखो एक वेरिएबल हम रखेंगे आई यहाँ पे, आई वाला वेरिएबल यहाँ है, और एक जे वाला वेरिएबल हम रखेंगे एंड में, ठीक है। ये टू पॉइंटर बन गए मेरे। अब इस केस में क्या करेंगे, अब इस केस में ना मेरे को क्या करना पड़ेगा, एक आई है एक जे है, मैं बोलूँगा मैंने अभी इनको चूज़ कर लिया, आई और जे को चूज़ कर लिया, ठीक है, इन दो पिलर को चूज़ कर लिया। आप एरिया बताओ कि मैक्सिमम कितना पानी इसमें जा सकता है। तो कैसे हम बताएंगे, सबसे पहली बात तो ये है कि भाई हमको ये पता करना पड़ेगा कि छोटी हाइट किसकी है। ये छोटी हाइट वन की है, ये छोटी हाइट सेवन की है। सिंपल सी बात है, छोटी हाइट मेरी वन की है। और जब वन की छोटी हाइट है तो मेरे को तो पता है कि ये maximum height of container is the minimum height, है ना। क्योंकि भाई अगर मैं सात हाइट का container बना दूं तो पानी तो जो है बाहर निकल जाएगा ना। अगर मैं इसको बेस इसको लेके चलूँ, पानी तो पूरा बाहर निकल जाएगा। तो मेरे को पता है कि जो container की हाइट होगी वो मिनिमम ऑफ या तो आई होगी या जे होगी, ठीक है। तो मैं पहले ये फाइंड करूँगा कि हाइट क्या है, हाइट क्या है। और हाइट फाइंड करने के लिए एक वेरिएबल मैंने यहाँ रख दिया, एक मैंने वेरिएबल यहाँ रख दिया, और मैं चेक करूँगा कि अगर मेरी एरे ऑफ आई बड़ा है क्या एरे ऑफ जे से, मेरा एरे ऑफ आई बड़ा है क्या जे से। अगर एरे ऑफ आई बड़ा है यानी कि ये वाली हाइट बड़ी है, यानी कि ये वाली छोटी होगी, यानी कि ये छोटी होगी तो इस वाली हाइट को कंसिडर करेंगे। तो मेरी इस केस में हाइट क्या होगी, जो मेरे को हाइट चाहिए वो हाइट होगी मेरी एरे एरे ऑफ जे, ठीक है। इतने वाले कोड्स आपको इतना समझ में आ रहा है ना कि भाई जो छोटा है, ये छोटा है ना, वही container की हाइट होगी, वही container की क्या होगी, हाइट होगी। अब एरिया कैसे निकालते हैं हम, एरिया कैसे निकालते हैं, देखो एरिया निकालने का सिंपल तरीका ये है कि एरिया इज इक्वल टू पहले हाइट ले लो, और हाइट आप इस तरीके से निकालोगे, यहाँ से निकालो हाइट, ठीक है, यहाँ से निकालो हाइट, और हाइट आपने निकाल ली, और हाइट को मल्टीप्लाई किससे कर दो आप, इनके बीच में जो डिस्टेंस है, विड्थ है, उससे कर दो मल्टीप्लाई। और विड्थ क्या होगी इसकी, जे माइनस आई।
है ना, जे माइनस आई होगी। देखो आठ माइनस ज़ीरो करके देखो, आठ इसकी ये और हाइट इसकी वन, तो उस केस में हमारा क्या आ रहा है, हमारा जो container आ रहा है उसका जो एरिया आ रहा है वो क्या आ रहा है, एरिया जो आ गया आठ आ चुका है। आठ पता है ना कैसा है, हाइट मेरी वन और जे माइनस आई क्या आएगा मेरा, जे माइनस आई मेरा आ जाएगा उसकी आ, ये विड्थ, ठीक है। तो पहली अप्रोच क्या आपकी होनी चाहिए कि पहले आप हाइट निकालो, सबसे पहले आप हाइट निकालो, फिर उसके बाद जो दूसरा पार्ट है आपका आप एरिया निकालो। पहले हाइट निकालो फिर एरिया निकालो, और हाइट निकालना आपको आता है, ठीक है। मैं पूरा लिख देता हूँ कोड। अगर ये बड़ा है तो हाइट ये, एल्स आपकी हाइट क्या होगी, हाइट आपकी होगी एरे ऑफ आई, ये पूरा कोड कर दिया मैंने ये, ठीक है। फिर उसके बाद से आप एरिया निकालोगे। अब आपके पास एक एरिया भी है, अब आपको क्या करना है कि आपको ये देखना है कि मैं क्या इस एरिया को बढ़ा सकता हूँ, ठीक है, मैं इस एरिया को क्या बढ़ा सकता हूँ। उस केस में आपके पास आई यहाँ है, जे यहाँ है। बढ़ाने के लिए या तो आपको जे को इधर मूव करना पड़ेगा, है ना, या आपको आई को इधर मूव करना पड़ेगा। अब डिसीजन ये है कि किसको कहाँ मूव करें, ठीक है। तो आपके पास एक आई है, आपके पास एक जे है, आपके पास एक आई है और आपके पास एक जे है। आपको देखना है भाई आई को मूव करना है कि जे को मूव करना है। देखो अगर मैं आई को इंक्रीमेंट करूँगा, देखो अगर मैं आई को बढ़ाऊँगा, आई को बढ़ाऊँगा तो सिंपल सी बात है भाई इसकी जो विड्थ है ना, विड्थ ये कम होगी, है ना, मतलब आई को मैं इधर ले जाऊँगा तो विड्थ कम होगी। अच्छा अगर मैं जे को घटाऊँगा, जे को घटाऊँगा यानी कि जे को इधर ले जाऊँगा, इसको घटाना बोलते हैं, जे को मैं घटाऊँगा पीछे की तरफ, तब भी विड्थ कम होगी, तब भी विड्थ क्या होगी, कम होगी। चलो इतनी बात ठीक है, यानी कि विड्थ तो भाई दोनों केस में कम हो रही है। अगर आप इसको इधर ले जाओ, इसको इधर ले जाओ, मेन कंसर्न हमारी ये कि हाइट हमारी बढ़नी चाहिए, क्योंकि हमको एक मैक्सिमम एरिया चाहिए। तो आप जो है आपका वैसे एक एक पॉइंट और मैंने आपको बताया था कि आपका जो एरिया होता है ये डिपेंड करता है हाइट पे, और आपकी हाइट डिपेंड करती है मिनिमम हाइट पे, है ना, मिनिमम हाइट पे, ठीक है, मिनिमम हाइट पे आपकी डिपेंड करती है। अच्छा तो अगर मैं एक पॉइंट और बोल सकता हूँ कि आपका जे सॉरी आपका आई जो है, अगर आपका आई एक मिनिमम हाइट पर है, लेट से आपका ये आई ये है और आपका जे ये है, कौन छोटा है इस वक्त, छोटा कौन है आप खुद बताओ, आई छोटा है कि जे छोटा है? अभी इस वक्त आई छोटे वाले पे है, तो अगर आई को, आई छोटा है और अगर आप आई को ही आगे बढ़ाओगे, तो आई को ही अगर आप आगे बढ़ाओगे तो हाइट क्या हो रही है, छोटे से बढ़ रही है, है ना, छोटे से बढ़ रही है। तो ये बढ़ाना एक सही चीज़ होगा, क्यों? क्योंकि आई से बढ़ाने के, आई से अगर आप बढ़ा रहे हो तो विड्थ तो कम हो रही है, बट हो सकता है कि आपकी हाइट जो है वो बढ़ जाए, है ना, हो सकता है आपकी हाइट जो है वो बढ़ जाए, बट हाइट कब बढ़ेगी, if I is minimum, और मिनिमम ऑफ इनमें या इनमें से, मिनिमम पूरे में से नहीं, आई और जे में से जो छोटा है, अब मेरी बात ध्यान से समझना, आई और जे में से जो भी छोटा है उसको बढ़ाने पे हो सकता है कि छोटे से बड़ी हाइट मिल जाए, है ना, छोटे से बड़ी हाइट मिल जाए, तो एक पॉइंट हो सकता है। अच्छा मान लो कि जे है, ये जे, जे अभी ज़्यादा हाइट पर है, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान से समझना, बहुत ध्यान से समझना, यहाँ पे बहुत कंसंट्रेशन चाहिए। अभी मैक्सिमम पे कौन है, देखो आई अभी मिन पे है, जे अभी मैक्स पे है। अगर मैं जे को इधर ले जाऊँ तो मेरी हाइट जो मैक्स पे थी सेवन मैक्स है, मैक्स किसके कंपैरिजन में, वन के, ये बड़ी हाइट का है। अब ये जो बड़ी हाइट का है, अगर मैं इसको घटाता हूँ, लेटर से मैं इसको घटाता हूँ, तो मैं मैक्स से, हो सकता है कि भाई ये भी तो हो सकता है कि मेरी हाइट या तो बढ़ जाए या मेरी हाइट घट जाए, दोनों दोनों काम हो सकते हैं अगर मैं मैक्स पे हूँ। बट अब ध्यान से समझना मेरी बात, अगर मैं सात से इधर जाता हूँ तो हो सकता है मेरी हाइट बढ़ जाए या घट जाए, बट स्टिल मेरा एरिया जो होता है वो मिनिमम हाइट पे डिपेंड करता है, मिनिमम हाइट पे डिपेंड करता है। और जे से मतलब नहीं है क्योंकि अभी आई मेरा मिनिमम पर है, तो अगर अभी देखो, अगर मैं अभी सात पर हूँ, ठीक है, अगर मैं सात पर हूँ, अगर मैं इसको बढ़ाता हूँ, यहाँ पे मान लो सौ भी होता, ये हाइट अगर सौ भी हो जाती फिर भी एरिया जो है वन के कॉरस्पॉन्डिंग निकलता है ना। तो मैं आपको ये बोल रहा हूँ, मैं आपको ये बोल रहा हूँ कि अगर आपका कोई वेरिएबल आई या जे, इनमें से कोई भी वेरिएबल अगर मिनिमम पर है, मिनिमम पर है, ठीक है, तो और मिनिमम से अगर आप इसको मूव करते हो, मूव मिनिमम से मूव करते हो तो भाई सही है क्योंकि वो एरिया को बढ़ा सकता है। बट आई जे में से कोई मैक्सिमम पर है, ठीक है, आई जे में से कोई मैक्सिमम पर है और फिर अगर आप उसको मूव करते हो, कोई मूव चाल चलते हो, तो भाई उससे जो है रिजल्ट नहीं आएंगे, उससे कोई आपको बड़ा रिजल्ट नहीं मिलेगा। क्यों बड़ा रिजल्ट क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि हो सकता है कि जे आई को मूव करने पे, वन को मूव करने पे, अगर वन ये जो मैक्सिमम होता इसको मूव करने पे आप एक बड़ी हाइट पे जाते, बट स्टिल एक छोटा पर्सन दूसरी साइड पे खड़ा होता जो बोलता कि भाई एरिया तो मेरे पे डिपेंड कर रहा है, है ना। तो मैं आपको बस ये बता रहा हूँ कि अगर आप मैक्सिमम पर हो, आई हो या जे हो मेरे को नहीं पता, आई और जे में से कोई भी मैक्सिमम पर है तो उसको मूव मत करना, ठीक है। हमेशा मूव किसको करना, मिनिमम को मूव करना। तो इतनी बात इसमें बोली गई है, ठीक है। तो आई और जे, ये रहा आई और जे, कोई भी मैक्सिमम होगा उसको मूव करने का कोई फ़ायदा नहीं है। क्यों? क्योंकि भाई विड्थ तो दोनों केस में कम हो रही है, विड्थ तो दोनों केस में कम हो रही है, बट इसमें अगर आप हाइट बढ़ा भी लो तो कोई फ़ायदा नहीं होगा क्योंकि आपकी जो एरिया डिपेंड करेगा वो मिनिमम पे डिपेंड करेगा। मैं बार बार आपको बस ये बात पॉइंट बोल रहा हूँ, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में आपने पहले क्या देखा कि आपने हाइट निकाली, कौन सी हाइट मिनिमम है उसको निकाला, क्योंकि ये एरिया निकालेगी, ये एरिया निकाला, ठीक है। और ये दो दो स्टेप होगा, पहला स्टेप, दूसरा स्टेप, आपने एरिया भी निकाल दिया। तीसरा स्टेप क्या होगा? तीसरा स्टेप ये होगा कि आप चेक कर लो कि आपकी कौन ज़्यादा है। If your A of I if that is greater than A of J, कौन है? अगर आपका जे छोटा है, इस केस में कौन छोटा है? जे छोटा है, तो जे छोटा है यानी कि जे मिनिमम पर है, जे कम वाले बंदे पे है, और जे अगर कम वाले पे है तो जे को घटा दो, है ना, J minus minus. Else, else के केस में कि आई बड़ा है और आई बड़ा है सॉरी आई छोटा है, अभी आई बड़ा था ना, आई छोटा है और आई छोटा है, अगर आई छोटा है तो आई को बढ़ा दो। बेसिकली बोलने का मतलब है जो छोटा है उसको आगे बढ़ाओ, ठीक है, जो भी छोटा है उसको आगे बढ़ाओ, क्योंकि बड़े से आप आगे जाओगे तो कोई मतलब नहीं बढ़ेगा कि छोटा वाला जो है चीज़ ब्लॉक करके रखेगा, उस पर डिपेंड कर रहा है आपका एरिया, ठीक है। ये करो और इसको वाइल लूप में लगा देना बस। वाइल कब तक, जब तक आई जो है आपका छोटा या बराबर ना हो जाए, जैसे ये बराबर करने की जरूरत नहीं है, जब तक छोटा रहे, ठीक है। और एरिया मैक्सिमम निकालने के लिए एक वेरिएबल बना लेना, int answer is equal to min, तो इंट मिन होता है, और इससे कंपेयर करते करते एरिया लास्ट में रिटर्न कर देना, ठीक है। रिटर्न आंसर, रिटर्न आंसर जो आपको आंसर करना है उसको रिटर्न कर देना। तो ये बेसिक कोडिंग है इसकी मैक्सिमम वाटर container की, ठीक है। ये कोड कहाँ मिल जाएगा आपको, लीट कोड नेडोज जी एफ जी, ठीक, कहीं भी मिल जाएगा। इसको करना है सबमिट। और ये अप्रोच याद रखनी कि जो मैक्सिमम है उसको मूव करने का कोई फायदा नहीं, मिनिमम को ही मूव करना है। मिनिमम कंपेयर करने के लिए यहाँ पे कर दिया। पहला स्टेप हाइट निकालो, दूसरा स्टेप एरिया निकालो, फिर चेक करो मूव किसको करना है। वाइल लूप में डाल के रखो और इंट आंसर जो है वो मिनिमम स्टोर करके मैक्सिमम एरिया निकालने की तरफ बढ़ो, ठीक है। इतनी बेसिक कोडिंग मैं आपको मान के चल रहा हूँ कि आती है, इतनी नहीं भी आती है तो बेसिक करके आओ, फिर यहाँ पे पढ़ना, ठीक है। तो बेसिक बेसिक वाली कोडिंग मैंने आपको नहीं बताई, बस मैंने आपको इसकी अप्रोच बताई है, इसका अप्रोच मैंने आपको बता दिया। अब आपका काम ये है कि आपको इसका कोड जो है खुद लिखना है, सेल्फ, ठीक है। सेल्फ कोड लिखो, मैं सब नहीं बताने वाला क्योंकि मैं ही बता दूंगा तो आप मेरे पे ही डिपेंड हो जाओगे, और डिपेंडेंसी कल्चर बनाओगे तो आप ज़िंदगी में कभी कुछ नहीं सीखने वाले, ठीक है। तो अभी यहाँ से सीखोगे, फिर वहाँ से सीखोगे, फिर वहाँ से सीखोगे, फिर वहाँ से सीखोगे, घूम फिर के कुछ नहीं सीख पाओगे, बाद में बेरोजगार रह जाओगे, ठीक है। तो चलिए मैंने आपको अप्रोच बता दिया, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।